गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज मैं आपसे जिस प्लांट के बारे में बात करने जा रही हूँ उसका नाम है Alpinia Zerumbet प्लांट। ये एक बहुत ही खूबसूरत एवरग्रीन हाउस प्लांट है जो कि राइजोम्स के द्वारा ग्रो किया जाता है और पार्शियल शेड में चलने वाला एक बहुत ही खूबसूरत पेरेनियल प्लांट है, जो कि पॉट्स में भी आसानी से उगाया जा सकता है। इसको वेरीगेटेड शैल ginger प्लांट भी कहते हैं। इसको राइजोम्स के द्वारा बहुत इजीली उगाया जा सकता है। वैसे तो ये प्लांट फुल सन में भी चल सकता है, बट ये पार्शियल सन में ज़्यादा अच्छी ग्रोथ शो करता है। फुल सन में इसकी पत्तियाँ जली जली हो जाती हैं। ये प्लांट बहुत ही खूबसूरत और अपनी सुंदर सी लीव्स के कारण ही लोग अपने घरों में लगाना पसंद करते हैं और ऐसा एरिया जहाँ पर बहुत अच्छी धूप ना आती हो वहाँ पर इसको ईज़िली ग्रो किया जा सकता है। इसकी हाइट गमलों में अगर हम लगाएँ तो बहुत ज़्यादा नहीं होती है, फिर भी तीन से चार फीट तक इसकी हाइट हो जाती है। और मैंने ये प्लांट एक छोटे से पॉट में ही अभी लगाया हुआ है और इसमें ही ये काफ़ी अच्छा और काफ़ी घना हो गया है। ये प्लांट ड्रॉट टॉलरेंट प्लांट नहीं है, तो इसलिए इसको फ्रिक्वेंटली वाटर की ज़रूरत होती है और एक रिच मॉइस्ट सॉइल की ज़रूरत होती है। इसके लिए इसको रेगुलर वाटरिंग की ज़रूरत रहती ही है, इसे रेगुलर वाटर करना ही पड़ता है इसको। अगर आप फुल सन में इसको रख रहे हैं तो फिर तो उसको बहुत ज़्यादा पानी की नीड होती है। अदरवाइज़ अगर पार्शियल सन में रख रहे हैं तो भी एक दिन छोड़ के एक दिन पानी इसमें डालना ही पड़ता है, क्योंकि इसकी नीड, पहली नीड ही यही है कि एक रिच वेल ड्रेन सॉइल हो जो कि मॉइस्ट रहे हमेशा। तो ये तो इसकी फ़र्स्ट रिक्वायरमेंट है। और दूसरी रिक्वायरमेंट है इसको फ्रीक्वेंट फर्टिलाइजिंग की ज़रूरत होती है। तो हर मंथ इसको कुछ ना कुछ लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं डालती ही रहती हूँ, वो इसकी नीड है, इससे ही इसकी अच्छी सी ग्रोथ होती है। और इसकी हाइट बहुत ज़्यादा नहीं होती, अगर हम गमले में लगा रहे हैं तो तीन से तीन से चार फीट तक ये टॉल हो जाता है, इससे ज़्यादा ऊंचा नहीं होता है। ज़मीन में भी इसको लगाया जाता है तभी ये बहुत ऊंचा प्लांट नहीं होता है, एक श्रब की तरह से ही रहता है और बहुत घना हो जाता है ज़मीन में तो लगाने से, तो ये और भी खूबसूरत लगता है। कहीं भी अगर खाली जगह होती है, मेरी सोसाइटी में भी जहाँ खाली जगह हैं तो वहाँ भी इन लोगों ने, गार्डनर्स ने इसको लगा रखा है, तो बहुत ही खूबसूरत लगता है वो एरिया जहाँ पे Alpinia Zerumbet प्लांट लग जाता है और तेज़ी के साथ ये ग्रो करता है। अगर इसे ज़मीन में लगा दें तो बहुत रैपिडली ग्रोथ होती है इसकी और पूरी जगह बहुत जल्दी इस प्लांट से भर जाती है। और एक ये एवरग्रीन प्लांट है जो कि सालों साल आपके साथ रहता है। ना धीरे धीरे इसकी कुछ पत्तियाँ ख़राब होने लगती हैं तो इनकी कटिंग और प्रूनिंग करनी पड़ती है। उन सारी जगहों को जहाँ से ये ख़राब होने लगता है उनको काट देना पड़ता है। उनकी कुछ लीव्स जो ख़राब हो जाती हैं उन्हें कट कर देते हैं, तो बाकी जगहों से ये फिर से नए नई नए फुटाव होते हैं और ये प्लांट ग्रो करता ही रहता है। इसको बस अगर इसकी वाटर रिक्वायरमेंट और सन की रिक्वायरमेंट का हम ध्यान रखें तो ये बहुत अच्छा प्लांट है जिसको इजीली आप अपने यहाँ लगा सकते हैं, अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं और ब्यूटीफाई कर सकते हैं। तो आज बस इतना ही friends, thank you friends, thank you for watching.